हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग wifi no internet access problem को कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको wifi no internet access problem देखने को मिल रहा है, मतलब आपका जो वाईफाई है ये आपके डिवाइस के साथ कनेक्ट है, लेकिन यहाँ पर बार बार एक नोटिफिकेशन आता है इसकी this WiFi has no internet access और आपका जो वाईफाई का डाटा है, जो नेट है, वो भी नहीं चल रहा है। तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को solve करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए सबसे पहले तो आपको चेक करना है गाइस कि जिस भी डिवाइस के साथ आपने कनेक्ट किया है अपने वाईफाई को, उस डिवाइस में इंटरनेट ऑन है कि नहीं। अगर उस डिवाइस में इंटरनेट बंद होगा तो आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम मिलेगा देखने के लिए, तो आपको उस डिवाइस में इंटरनेट को ऑन करना है, ये प्रॉब्लम solve हो जाएगा। अगर फिर भी solve नहीं हो रहेगा तो आपको जाना है आपके फ़ोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम का, तो इस सिस्टम के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन का, तो इस रीसेट फ़ोन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही reset wifi settings का ऑप्शन मिलेगा, तो इस reset wifi settings के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही रीसेट का ऑप्शन आएगा, रीसेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपने फ़ोन का जो भी पैटर्न है उसको डाल देंगे। डालते ही आपका जो वाईफाई सेटिंग्स होगा गाइस वो रीसेट हो जाएगा और वाईफाई सेटिंग्स रीसेट होने के बाद आपका जो ये प्रॉब्लम है wifi no internet access वाला, ये भी solve हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में wifi no internet access problem को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।